ओके, तो फाइनली one piece का manga chapter 1075 के स्पॉयलर्स आ गए हैं। एंड जानते हो ये स्पॉइलर रीड करने के बाद मैं भाई जितना खुश इस चैप्टर के लिए था, एक्साइटमेंट था ना, उससे कई ज्यादा एक्साइटमेंट हो गया because break नहीं है नेक्स्ट वीक। इस चैप्टर के बाद और एक चैप्टर आएगा और उसके बाद शायद ओडा ब्रेक पे जाएं, जो कि बहुत बढ़िया बात है। प्लस हमें इस चैप्टर के स्पॉइलर में ये भी इंफॉर्मेशन दिया गया है कि 1076, ये वाला 1075 के स्पॉइलर है, 1076 में one piece का वॉल्यूम 105 रिलीज होगा। और देखो जब भी one piece का वॉल्यूम रिलीज होता है तो एक कलर पेज आता है एंड कलर पेज में बहुत सारे इंफॉर्मेशन दिए जाते हैं, कलर वाला जो कवर पेज होता है। प्लस वहां पर फॉरशैडोइंग कहीं ना कहीं ओडा किए रहते हैं। वैसे ध्यान से देखा जाएगा कुछ समझ में आएगा तब देखेंगे, लेकिन फिलहाल हम बात करते हैं one piece के manga chapter 1075 के स्पॉइलर की, जहां पर सबसे पहला निकल के आता है कवर पेज को लेकर के। और कवर पेज में हमें डॉक्टर वेगापंक देखने को मिलेगा जो कि मिलता है फाइव एल्डर्स से। एंड देख भाई ये जो चीज है ना, इतनी बड़ी इंफॉर्मेशन वाली चीज हमें कवर पेज में दी जा रही है। वैसे जब Saturn आया था, एगहेड आइलैंड आ रहा था, किजारू और Saturn दिखाए गए थे, तो वहां पर Saturn ने कंफर्म किया था कि वो पहले डॉक्टर वेगापंक से मिल चुका है। तो हाँ, यहाँ पर अब जो है हमें कवर पेज में देखने को मिलेगा। प्लस इस कवर पेज में डॉक्टर वेगापंक जब फाइव एल्डर्स से मिलेगा, देखो इस कवर पेज को देखने हमें बहुत अच्छे से पड़ेगा because यहाँ पर हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल सकती है। जैसे डॉक्टर वेगापंक गोरोसे से बहुत पहले मिला होगा एंड हम सबको एक और बात पता है कि गोरोसे अमर नहीं है, तो यहाँ पर हो सकता है फाइव एल्डर्स हमें थोड़े यंग दिखाए जाएं एंड अगर फाइव एल्डर्स उसी टाइप के बुढ़े टाइप से दिखाई देते हैं तो बहुत ज्यादा मिस्ट्री होने वाला है, लेकिन देखने में मजा आएगा। मैं बाकी बात जब कवर पेज आएगा ना तब करूंगा और उस पर हो सकता है मैं कुछ थ्योरी लेके आऊं एंड तुम्हें बहुत सारे इंफॉर्मेशन देने का कोशिश करूंगा जब आ जाएगा चैप्टर। चलो नेक्स्ट बात करते हैं। Someone is destroying all the Den Den Mushi in the lab, Shaka can't see what happening. देखो अगर तुमने मेरा पिछला वीडियो देखा है तो वहां पर मैंने कहा था जब पाइथागोरस जा रहा होता है और उसके पीछे ब्लास्ट होता है, मैंने तीन पॉसिबिलिटीज बताई थी। एक, या तो किजारू ने लेजर वाला अटैक किया होगा, दूसरा जो कि मुझे नहीं लगता कि अब होने वाला है, एंड थर्ड इनके बीच में कोई इम्पोस्टर है, I mean धोखेबाज है। तो अब देखो वो चीजें सच होती हुई नजर आ रही हैं। एंड कौन साला ये देनदेन मुसी को डिस्ट्रॉय कर रहा है। प्लस देखो देनदेन मुसी को अगर डिस्ट्रॉय करेंगे तो जो साका सभी को जो कमांड करेगा ना भाई, बैठ करके लैब में एकदम मॉनिटर में देख के, वो देख नहीं पाएगा। एंड देखो जब चैप्टर आएगा तो हमें और अच्छे से पता चल जाएगा। नेक्स्ट निकल के आता है Straw Hat and Vegapunk clone from चार ग्रुप। स्ट्रॉ हैट, पायरेट और क्लोन ये सब मिलके चार ग्रुप में बट गए। One of the group is attacked by a snake.
एस स्नेक मतलब बोआ हैनकॉक वाला सेराफिम। यहाँ पे तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा कि आखिर किस वाले ग्रुप पे एस स्नेक ने अटैक किया है, तो देखो ये वाला जो है फ्रैंकी का ग्रुप है ये, क्योंकि नीचे वाले स्पॉइलर में जो है रिवील किया गया एंड वहां पर नॉट कंफर्म्ड लिखा है, तो यहाँ पर होने के चांसेस हैं भी और नहीं भी, जब चैप्टर आएगा तो रिवील कर दिया जाएगा। नेक्स्ट स्पॉइलर ये निकल के आता है एस बियर और एस हॉक। एस हॉक मतलब हॉकाई वाला, एस बियर मतलब कुमा वाला। ये दोनों सेराफिम क्या करते हैं, जा करके सीधे कंट्रोल रूम में हमला कर देते हैं एंड साका जो है इनको ऑर्डर देता है रुकने का, बट ये लोग नहीं रुकते हैं। मतलब क्या है, फाइव गोरोसे वाला एक बुढ़ा आ गया है और हम सबको पता है कौन आ रहा है, सैटन। वैसे देखो मैं फाइव एल्डर्स के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, वो वीडियो आने वाला है, तो उसके लिए थोड़ा वेट करो बस। अब देखो अभी ना मेन मजा आना चालू हो जाएगा बिकॉज फाइट स्टार्ट होने वाला है एंड हम सबको पता है one piece का स्टाइल है, हर आर्क में स्टोरी को बिल्ड करता है, शुरू में तुमको बोर करेगा, धीरे धीरे स्टोरी इंटरेस्टिंग होता है, कुछ सवाल खड़े होते हैं, कुछ चीजें रिवील होती है एंड फिर जब वो क्लाइमेक्स में पहुंचता है आर्क के एंड एंड में फाइट में तबाही मचा देता है। तो देखो अब शायद हो सकता है फाइट होना स्टार्ट हो जाए। वैसे फाइट तो चल रहा था लेकिन उतना ज्यादा इंटरेस्टिंग फाइट नहीं चल रहा था, बट अब जब फाइट होगा मजा आएगा। लूची और काकू ये दोनों जो है जाग जाते हैं। Luffy and Zoro to free them to fight together. ये दोनों जो Luffy और जोरो से कहते हैं कि हमें आजाद कर दो, हम तुम्हारे साइड से लड़ेंगे। यहाँ पर तुम्हारे दिमाग में एक सवाल उठ रहा होगा कि भाई ऐसा क्या हो गया कि इन दोनों को जो है Luffy के साइड से फाइट करने की जरूरत पड़ेगी और ये लोग आजाद कराने के लिए कह रहे हैं। हाँ हम सबको पता है कि Luffy इतना बड़ा बेवकूफ है, वो बातों में आ जाता है, बट जोरो उतना बड़ा बेवकूफ नहीं है। एंड देखो यार अगर ये लोग धोखा भी दे देते हैं ना, क्या ही उखाड़ लेंगे भाई। Luffy पे चलो सी प्रिजन स्टोन पहना दोगे, अबे जोरो काट देगा तुमको, वो डेविल फ्रूट यूजर थोड़ी है। खैर तुम्हारे सवाल का जवाब दे देता हूँ। एक्चुअली में दो सेराफिम ने हमला कर दिया है एंड काकू एंड लूची ये दोनों कुछ नहीं कर सकते हैं और ये दो seraphim no doubt S Hawk and S Bear ही हैं। एंड ये दोनों जब हमला कर रहे होंगे ये थोड़ी देखेंगे भाई कि रास्ते में काकू पड़ा हुआ है ना लूची पड़ा हुआ है, ये लोग तो भाई अंधाधुंध मारेंगे ना। एंड साथ ही साथ एक्स्ट्रा स्पॉइलर में जो कि 100% कंफर्म नहीं है उस पर भी आते हैं। तो यहाँ पर हमें यह बताया जाता है कि स्टसी, सांजी और जिनबे ये तीनों जो है एक सेम ग्रुप में है। वैसे देखते हैं आगे क्या होता है। और जहां तक मेरे को लग रहा है 1075 के बाद ओडा जो है 1076 में फाइट दिखाएंगे बढ़िया से, पूरा एकदम भाई ओडा सेटअप करके जाएंगे स्ट्रॉ हैट वर्सेस मरीन का, एंड वो फाइट देखने में मजा आ जाएगा। वैसे चलो देखते हैं आगे क्या होता है। एंड कमेंट बॉक्स में कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो। साथ ही साथ मुझे पता है मैंने इस बार जो कमेंट के रिप्लाई नहीं दिया है, कल याद है मैंने कोई वीडियो नहीं डाला था एंड उसका रिकॉर्ड मैंने करके रखा है लेकिन मैं अपलोड नहीं कर पाया, तो वो वीडियो जो है कल आएगा, तो उसमें जो तुम्हारे कमेंट्स के रिप्लाई दिए जाएंगे एंड इस वीडियो पे जो तुम कमेंट करोगे वो तुमको गुरुवार वाले वीडियो पे देखने को मिलेगा। हाँ तो यार वीडियो को यहीं तक रखते हैं एंड ये स्पॉइलर कमाल का है, मुझे फील आ गया कि ये चैप्टर तबाही मचाने वाला है। वैसे लाइक सब्सक्राइब वाली फॉर्मेलिटी पूरी कर देना एंड हाँ इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।